Welcome to Care4Studies. तो आज हम पढ़ेंगे Unit-1 Number System की एक्सरसाइज नंबर 1.4, जो कि NCERT book में Page 18 पर दी हुई है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ, जो कि है visualise 3.765 on the number line using successive magnification. तो इस क्वेश्चन में हमें successive magnification मेथड यूज करके 3.765 को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है। तो देखते हैं कि ये कैसे होगा। तो सबसे पहले हम एक नंबर लाइन बनाएंगे और दोनों एक्सट्रीम पोजीशंस पर हम रखेंगे 3 और 4 को। तो हमने 3 और 4 के बीच की ही नंबर लाइन क्यों बनाई? क्योंकि 3.765 लाई करेगा 3 और 4 के बीच में। तो अब क्योंकि इन दोनों के बीच में 3.765 लाई करेगा, तो क्या करा हमने, हमने 3 और 4 के बीच में जितने नंबर्स आते हैं तो वो हमने लिख लिए। कैसे लिखा? 3 क्या होता है? 3.0। तो अब एक एक करके हमने बीच में डेसिमल प्लेसेस बढ़ाई तो क्या होगा? 3.1, 3.2, 3.3 एंड सो ऑन। हमने बीच के सारे नंबर्स लिख लिए। अब क्या करते हैं, successive magnification में हम एक एक डिजिट करके लोकेशन देते हैं। अब जैसे 3.765 है, सबसे पहले हम लोकेट करेंगे 3.7, फिर नेक्स्ट करेंगे 3.76, इसी तरह उससे नेक्स्ट फाइनल हम कर देंगे 3.765 को। तो स्टार्ट करते हैं एक एक करके डिजिट्स लोकेट करना। अब 3.765 है, ये कौन से नंबर के बीच में लाया करेगा? तो ये आपको पता है 3.7 से बड़ा है और 3.8 से छोटा है, तो ये 3.7 और 3.8 के बीच में लाया करेगा। तो अब क्या करेंगे हम, ये जो पोर्शन है नंबर लाइन का, इसको अब हम मैग्नीफाई करके बड़ा करके हम नीचे रिप्रेजेंट कर देंगे। तो जैसे ही हमने ओपन अप करी ये वाली नंबर लाइन, क्या आएगा? 3.7, और एक एक करके अब हम डिजिट बढ़ाएंगे। 3.7 क्या होता है? 3.7 होता है, 3.7 इज इक्वल टू 3.70। अब हमने एक एक करके नंबर बढ़ाया तो क्या आएगा? 3.71, 3.72 एंड सो ऑन। हमने नंबर लाइन लिख दी है 3.8 तक। अब क्या करेंगे हम, 3.7 ऑलरेडी लोकेट कर चुके हैं। अब 3.765 कहाँ आएगा? तो ये अगर हम देखें तो ये 3.76 और 3.77 के बीच में आएगा, क्योंकि ये जो नंबर है आपको पता है ये 3.76 से बड़ा है और 3.77 से छोटा है, तो ये इस रेंज में लाई करेगा जो मैंने यहाँ ब्लू सर्कल से रिप्रेजेंट करी है। तो अब हम इतनी नंबर लाइन को ओपन अप करके मैग्नीफाई करके नीचे शो करेंगे।
तो जब मैंने मैग्नीफाई करी है नंबर लाइन तो क्या आएगा? 3.76 एक पॉइंट एक एक्सट्रीम पॉइंट पर आएगा और जो 3.77 है वो नेक्स्ट एक्सट्रीम पॉइंट पर आएगा और बीच के हमने डेसिमल पॉइंट्स जितने भी इसमें बीच में नंबर्स आ रहे हैं वो हमने बीच में इनके लिख दिए। तो अब 3.765 हमें देखना है तो कहाँ आएगा वो? आप देख रहे हो 3.765 यहाँ पर बिल्कुल सेंटर पॉइंट पर है तो हमने यहाँ पर 3.765 लोकेट इस तरह कर दिया। तो इस मेथड में हम एक एक डिजिट करके सारी डिजिट्स को लोकेट करेंगे। तो फाइनली हमने 3.765 यहाँ पर लोकेट कर दिया, जो कि है 3.76 और 3.77 के बीच में। तो सेकंड क्वेश्चन है, visualise 4.26 bar on the number line up to four decimal places. तो इस क्वेश्चन में हमें 4.26 बार को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है चार डेसिमल प्लेसेस तक। तो चार डेसिमल प्लेसेस का क्या मतलब है? तो इसका मतलब है कि हमें 4.2626 मतलब डेसिमल के बाद चार डिजिट्स आनी चाहिए, वहाँ तक हमें इस नंबर को रिप्रेजेंट करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो 4.2626 कौन से दो नंबर के बीच में लाई कर रहा है? तो ये लाई करेगा 4 और 5 के बीच में। तो हमने एक नंबर लाइन बना ली 4 से लेकर 5 तक। अब अगर आप यहाँ पर देखो 4.2626 कहाँ लाई करेगा, कौन से दो नंबर के बीच में लाई करेगा? तो ये 4.2 से बड़ा है और 4.3 से छोटा है, तो इस रेंज में लाई करेगा ये। तो हम क्या करेंगे, 4.2 और 4.3 की ये जो नंबर लाइन है इसको एक्सपेंड करके मैग्नीफाई करके लिख देंगे। तो जब हमने ऐसा करा तो कुछ इस तरह की नंबर लाइन आती है। अब आप अगर देखो तो 4.2 तक तो हमने लोकेशन कर ली है। अब 4.26 कहाँ लाए करेगा? तो 4.2626 ये नंबर अगर आप देखो तो ये 4.26 से बड़ा है और 4.27 से छोटा है, तो ये कुछ कुछ इस वाली रेंज में लाए करेगा। तो अब क्या करेंगे हम, हम इस रेंज को मैग्नीफाई करेंगे और फिर आगे की डिजिट्स लोकेट करेंगे। तो अब हमने 4.26 और 4.27 की एक नंबर लाइन बना ली है, पूरा हमने उसे एक्सपेंड कर दिया है। अब अगर हम देखें तो हमें 4.2626 लोकेट करना है, चार डिजिट तक हमें लोकेट करना है, तो दो डिजिट तक तो हमने कर दिया लोकेट। अब इससे आगे 4.262 है तो ये कहाँ लाई करेगा? तो ये 4.262 और 4.263 इसके बीच में लाई कर रहा है ये नंबर। तो अब हम फाइनली ये वाला जो नंबर लाइन है इनको एक्सपैंड करके, इन्हें मैग्नीफाई करके लिख देंगे। तो अब 4.262 एक एक्सट्रीम पोजीशन पर आएगा और दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन पर आएगा 4.263। अब क्या करेंगे, हमने बीच की पूरी इसमें नंबर लाइन लिख ली है। अब ये फाइनल स्टेप है, हमें चार डिजिट तक करना था। यहाँ पर अब अगर आप देखो तो जो नंबर हमें लोकेट करना है वो नंबर इस नंबर लाइन पर प्रेजेंट है। तो कहाँ पर है वो? वो ये रहा 4.2626। तो इस तरह हमने 4.2626 लोकेट कर दिया, मतलब हमने 4.26 बार को चार डेसिमल प्लेसेस तक हमने यहाँ पर लोकेट कर दिया है। So thank you for watching. आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you. आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।